Hello friends, welcome to our channel. Friends, बात करेंगे डीएलएड परीक्षाओं से संबंधित साथ ही प्रमोट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है और फ्रेंड्स अंतिम मौका आप सभी के पास है, इस वीडियो में बने रहें और जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं जिस भी ग्रुप में हैं आप वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। और सबसे पहले फ्रेंड्स बात की जाएगी, जैसे कि बहुत सारे प्रशिक्षुओं को ये कमेंट्स आ रहे थे कि एक मार्च से क्लासेज स्टार्ट होने वाली थी तो क्या हुआ। तो फ्रेंड्स इसके लिए तो माफ़ी चाहेंगे आप सभी से, लेकिन हाँ कल जो है आप सभी को थर्ड सेमेस्टर जो भी आपका सिलेबस है प्लस टाइम टेबल आप सभी को इस चैनल पे बता दिया जाएगा। देन आप सभी की जो क्लासेस की शेड्यूल है वो भी बता दिए जाएंगे, क्योंकि अभी बहुत ही कम टाइम है आप सभी के पास। तो आज से ही आप सभी बिल्कुल एक्टिव हो जाइए ताकि फिर आगे आपके सेमेस्टर के साथ कोई गलती या फिर कोई बैक लगने वाली प्रॉब्लम आप सभी को फेस ना करना पड़े। अब देखिए फ्रेंड्स बात करेंगे, क्योंकि खासकर अगर यहाँ बात की जाए बैक प्रशिक्षुओं से रिलेटेड तो उनको ये डर है कि हम भर्ती में शामिल होंगे कि नहीं होंगे। और इसी को लेकर फ्रेंड्स प्रमोट को लेकर एक अंतिम प्रयास किया जा रहा है। अब देखिए प्रयास क्या है, अगर आप सोशल मीडिया पर देख रहे होंगे तो फिर से एक बार प्रशिक्षुओं के मन में ये है कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी के सामने फिर से प्रमोट को लेकर अपनी बात रखी जाए, क्योंकि nyi shikshak bharti आने वाली है, ठीक है। और फ्रेंड्स ओनली nyi shikshak bharti ही नहीं, केवीएस की भी भर्ती आने वाली है, साथ ही रीट की भी भर्ती आने वाली है। तो अगर ऐसे ही चलता रहा सेमेस्टर आपका तो कहीं ना कहीं आप इन सारे भर्तियों से बाहर हो जाओगे। और इसी को सीरियसली लेकर एक बारी फिर से प्रशिक्षु जो है चाह रहे हैं कि एक बारी प्रमोट के लिए फिर से संघर्ष किया जाए ज़मीनी स्तर पर। लेकिन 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 आपको ये गलती नहीं करनी है कि प्रमोट के भरोसे बैठ जाना है और आप सभी अपनी यहाँ तैयारी ही ना करो, क्योंकि फ्रेंड्स हो सकता है प्रमोट के लिए फिर आप एक बारी जो है ज़मीनी स्तर पर संघर्ष करेंगे और ये भी हो सकता है कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव जो है फिर से अपनी बात से जो है ना हटे और जो उनकी जिद है वही रहे, वो आपकी बातों को बिल्कुल ही अनसुना कर दे। बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि ऐसे ही होता आ रहा है। फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे अब क्या ही कहा जाए, यहाँ परीक्षा नियामक प्राधिकारी द्वारा आप कह सकते हैं कैंडिडेट को, प्रशिक्षुओं को प्रताड़ित, क्योंकि यूपी में आप देख रहे होंगे क्योंकि इलेक्शन होने हो रहा है, है ना। लेकिन बहुत सारे ऐसे भर्तियां हैं जैसे उत्तर प्रदेश सेवा आयोग में आप देख सकते हैं यूपी ट्रिपल एस सी में जो भी भर्तियां हैं, जो भी रिजल्ट हैं, जो भी उत्तर कुंजी है वो जारी किए जा रहे हैं। लेकिन यूपी टेट में पता नहीं शासन से प्रस्ताव मांगा जा रहा है और ये भी कहा गया है कि जब इलेक्शन ख़त्म होगा तो फिर से प्रस्ताव भेजा जाएगा, देन आपकी फाइनल उत्तर, उत्तर कुंजी और आपका जो रिजल्ट है वो जारी की जाएगी।
तो अब आप खुद देख सकते हैं कि इनकी प्रक्रियाएँ क्या हो रही है और किसी भर्तियों पर आचार संहिता नहीं लगा है और जो यूपी टेट मात्र आप सभी का एक प्री एग्जाम है तो इस पर आचार संहिता लगा है। और साथ ही जो डीएलएड स्क्रूटनी रिजल्ट का जो मतलब आ जाना चाहिए अभी तक, उस पर भी फ्रेंड्स आचार संहिता लगा है, उसके बारे में अभी तक कोई भी इन्फॉर्मेशन परीक्षा नियामक प्राधिकारी द्वारा नहीं दिया गया है। तो क्या ही हम भरोसा कर सकते हैं। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि आप अपनी तैयारी बिल्कुल भी मत छोड़िए और आप ये जो है टारगेट रख के चलिए कि मार्च लास्ट वीक में आपकी परीक्षा हो जानी है और 10 मार्च के बाद आप मान के चलिए कि इस पर तैयारी स्टार्ट कर दी जाएगी और 20 मार्च के आसपास जो है आपकी डेट शीट भी जारी कर दी जाएगी। Second, third and fourth semester प्रशिक्षुओं का, जिनका भी सेकेंड सेमेस्टर में एक या फिर दो सब्जेक्ट में बैक लगा है, आप उस सब्जेक्ट प्लस थर्ड सेमेस्टर की तैयारी करिए, ठीक है। और जिनका बैक क्लियर हो चुका है वो थर्ड सेमेस्टर की तैयारी करिए। और रही बात प्रमोट को लेकर, जो देखिए प्रमोट को लेकर संघर्ष किया जाएगा और इसके लिए जल्दी आप सभी को एक डेट भी मिल जाएगा, ज़मीनी स्तर पर क्या-क्या करना है और आगे की प्रक्रिया क्या होने वाली है, फिर से अपनी बात रखी जाएगी। बाकी आगे जो भी होता है अब तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन अगर यहाँ परीक्षा नियामक प्राधिकारी प्रमोट कर देते हैं कैंडिडेट को, तो फ्रेंड्स उनके एक प्रमोट से जो है बहुत सारे प्रशिक्षुओं का है लाइफ फ्रेंड्स आप कह सकते हैं लाइफ बन सकता है, है ना। लेकिन परीक्षा नियामक प्राधिकारी इस बात को इन प्रशिक्षुओं के बारे में आप कह सकते हैं बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हैं। उनको ये है कि बैक लग गया है तो प्रमोट नहीं करेंगे, बैक लग गया है मतलब आपने बहुत बड़ा पाप कर दिया है। जब पेपर आउट ऑफ सिलेबस देते हैं तो वो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब देखिए, हम बस आप सभी से यही कहेंगे, जैसे ही डेट फाइनलाइज होता है तो आप सभी को इस चैनल पे बता दिया जाएगा प्रमोट को लेकर, है ना। बाकी आप सभी अपनी तैयारी अच्छे से करिए और बिल्कुल भी डीमोटिवेट मत होइएगा। आप सभी अपनी तैयारी पर फोकस करें, क्योंकि आप सभी को ये भी पता है कि भर्तियों की प्रक्रिया कैसे चल रही है और बहुत तेज़ी रफ्तार से आप देख रहे होंगे कोई भी प्रक्रिया नहीं हो रहा है। तो आप बिल्कुल धैर्य बनाए रखें और हम आशा करेंगे कि आप सभी 2022 में ज़रूर शिक्षक भर्ती में शामिल हो आप सभी। तो इसके लिए आप सभी को अपनी तैयारी अच्छी करनी होगी। तो कल से फ्रेंड्स आप सभी को कल इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी, ठीक है।
कोई क्वेश्चंस, डाउट या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो रहा हो, बोर्ड्स हो या फिर जेईई नीट, आपकी तैयारी में हेल्प करेगा Filo ऐप। किसी भी टाइम आप अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं ओनली तीन तरीकों से। सबसे पहले आप सभी को इस ऐप को डाउनलोड करना होगा, प्ले स्टोर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। Then sign up करना होगा। उसके बाद से आप अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं फ़ोटो या फिर टाइपिंग के माध्यम से, वो भी लाइव बेस्ट टीचर के माध्यम से, ओनली साठ सेकेंड में।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है? अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए।
आप अगर आपका डबल बैक लग गया है तो फ्रेंड्स प्रीवियस वीडियोज आप सभी देख सकते हैं, जिनका भी सेकंड सेमेस्टर में बैक लगा है। अगर आपका लगा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करके बताइएगा ताकि एक आइडिया लग सके। और फ्रेंड्स जितना आप वीडियो को प्यार देंगे उतना आप सभी को बेस्ट से बेस्ट कंटेंट और आप सभी के लिए मेहनत की जाएगी, आप सभी के लिए अच्छे कॉन्सेप्ट बनाए बनाए जाएंगे ताकि आप कम समय में अच्छी तैयारी कर सकें। ठीक है, तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जो आपकी डेट शीट है वो बीस के आसपास जारी की जाएगी और मार्च में ही आप सभी का परीक्षा कंडक्ट कराया जाएगा। ठीक है, क्योंकि आगे बोर्ड्स के एग्जाम होने वाले हैं तो इस वजह से दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, बाकी परीक्षा नियामक प्राधिकारी का तो यही कहना है, आगे कोई भी अपडेट आता है या कुछ भी प्रमोट को लेकर किया जाता है तो आप सभी को इस चैनल पे अपडेट दी जाएगी। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care.